अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अच्छा, यहाँ पे आ जाएं, ये देखें सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट में जाएं। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ सिंधी लेक्चरर का interview सिक्स थ्री से स्टार्ट है और ये जो ख़त्म होगा इक्कीस पे ख़त्म होगा। उसके बाद आते हैं लेक्चरर फिज़िक्स, ये भी सिक्स से स्टार्ट है और ये आपका ख़त्म होगा दस चार पे। उसके बाद हम आते हैं, ये देख लें आप, इस्लामिक स्टडीज़ का है और ये भी सिक्स थ्री से स्टार्ट है और इकतीस पे ख़त्म होगा। फिर हम आते हैं सिक्स थ्री से स्टार्ट है आपका पॉलिटिकल साइंस का और ये सत्रह को ख़त्म होगा। अच्छा, ये जिस दिन ख़त्म होगा उसी दिन रिज़ल्ट आता है, नॉर्मली उसी दिन रिज़ल्ट आता है। उसके बाद यहाँ पे देखें, ये मैंने आपको बताया था कि ये दूसरी Jobs आ रही हैं लेक्चरर की सिक्सटीन हंड्रेड, इसकी हम तैयारी करा रहे हैं और सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट की भी। सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट की ये Jobs आई थी, काफ़ी बच्चों ने अप्लाई किया होगा, इसकी भी हम क्लासेस चला रहे हैं। एक दफ़ा आप क्लासेस ज़रूर अटेंड करें, तो क्योंकि एक दफ़ा आपको कोर्स का पता चल जाएगा, आउटलाइन मिल जाएगी, क्योंकि हमारे पास जितने भी प्रोफेसर हैं, एम फिल पी एच डी हैं, वो ऑलरेडी प्रोफेसर्स हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, एसोसिएट प्रोफेसर हैं और मोस्ट एक्सपीरियंस प्रोफेसर्स हैं। कॉमन लोग नहीं हैं जो कॉमनली थोड़ा बहुत पढ़ लिया तो आपको पढ़ाना शुरू कर दिया, इस तरह नहीं है। वो खुद एक्सपीरियंसड है, हर सब्जेक्ट में उनकी एक्सपर्टीज़ है। वो उसी हिसाब से पास पेपर हम सबसे पहले लेते हैं सिंध पब्लिक से, उसके बाद पास पेपर को देख के हम आपको तैयारी कराते हैं जैसे आपकी टेस्ट आराम से पास हो। और इसकी ये गारंटी है कि अगर आप सही से ये कोर्स पूरा अटेंड करेंगे, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट और लेक्चरर का पूरे कोर्स अटेंड करेंगे, वीडियो लेक्चर्स अगर आप रिकॉर्डेड लेक्चर्स लेते हैं या लाइव सेशंस लेते हैं या उसके साथ साथ आपकी जो वीकली टेस्ट होगी हम नोट्स आपको देंगे और टेस्ट देने के बाद आप हमें ज़रूर बताइएगा। आप सबसे पहले आप अपना सब्जेक्ट बताएं, उसके बाद इस नंबर पर रजिस्ट्रेशन कराएं। जूम लाइव क्लासेस भी होती हैं, वीकली टेस्ट भी होंगी, नोट्स भी आपको देंगे और इसमें एटी परसेंट आपका सब्जेक्ट होता है, ट्वेंटी परसेंट आपकी इंग्लिश भी होती है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन है, इसको ज़रूर अटेंड करें। और ये उसी दिन आपका रिज़ल्ट आ जाएगा जिस दिन आपकी ये टेस्ट फाइनल होगी, मतलब जिस दिन आपका interview फाइनल होगा उस दिन आपका ये रिज़ल्ट आएगा। अब जो जो बच्चे इस सब्जेक्ट्स में क्वालिफाइड हैं वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, जैसे आइडिया हो। उसके बाद मैं कोशिश करूंगा कि interview के बारे में एक एक फ्रेश वीडियो बनाऊं, जैसे आपको फ़ायदा हो जो भी बच्चे interview की तैयारी कर रहे हैं। तो ये था आज के लिए, thank you so much, अल्लाह हाफिज़।
आई ए हो, I S I हो, उसके अलावा टीचिंग हो और I B S T S हो, B P S five to fifteen, municipal town officer हो, आपका लेक्चरर हो, एसे राइटिंग हो, प्रेसी राइटिंग हो या जूम लाइव क्लासेस इंग्लिश के लेने हैं तो आप इस नंबर पर आप।